नमस्कार दुस्टो टेक उश्वा के एक फ्रेश अपिसोड में अश्रविका स्वागत है तो चले आज हम बात करते हैं एक पावर बैंक के बारे में जहां पे 30,000 M.H. का पावर बैंक मार्केट में लाँच हो जुका है M.I. की तरब से आने वाला यह जो पावर बैंक है M.I. 30,000 M.H. का पावर बैंक जो है 18W का फास्ट चाजिंग इसमें अवेलेबल है और पावर डिलिवरी 3.0 के साथ में आता है यहां पे M.I. का बैंजिंग आपको देखने को मिल रहा है समने के साड़ पे और यहां पे anti-skid finish दिया गया है जिसकी बज़े से यह हाथ से फिसल ना जाए इसकी weight की बज़े से और आप देख पारे हो it can comfortably snug fit in your hand आगे बात करते हैं तो यहां पे आप देख पारे हो एक power button आप देख पारे हो USB output जो है वो तीन तरीके का USB output आपको देखने को मिल रहा है और आपको type C का input मिलेगा जो dual input है जिसके बज़े से type C और micro USB का दो input है जिसके बज़े से आप दो charger लगा के इसको quick charge कर सकते हो और यहां पे dual input और triple output यहां पे provide किया गया है जैसे आप देख पारे हो यहां पे LED indicators भी है जो आपको बैटरी का कितना charge बाकी है वो आपको provide करेंगे 25% के सबसे 4 LED यहां पे provide किया गया है 30,000 mAh का massive battery यहां पे आपको देखने को मिल रहा है dual input with type C देखने को मिल रहा है triple port है triple port output देखने को मिल रहा है smart power management है power delivery 3.0 दिया गया है और advanced 16 layer का circuit protection भी है 24 watt का fast recharging यहां पे available है उसे की साथ में superior anti-skid finish भी आपको यहां पे मिल रहा है इस तरीके से यह जो बलकी battery pack आ रहा है यह 2299 रुपे में available है पर आप देख पार है यहां पे power delivery 3.0 के सबसे it will regulate the power provided between 3 devices at the time of charge तो अगर आप एक speaker चार्ज करे हो एक छोटा सा phone चार्ज करे हो और एक बड़ा tablet चार्ज करे हो तो उसके सबसे power delivery जो है वो triple port output से आपको provide होते दिखाए देंगे और यह demand के सबसे वो power delivery output जो है वो manage करेगा internally by using the provided circuits आगे बात करते तो यहां पे 24 watt का आपको fast charging देखने को मिल रहा है dual input तो इसमें एक type C का input है और एक micro USB का input provided है dual charging को लगा कि आप इसको 24 watt से जल्द से चार्ज कर सकते हो approximately dual charge करने के बाद मुझे लगता है कम से कम 5 गंटा इसको लगेगा और अगर आप single charger से करते हो तो कम से कम 12 गंटे का time लगेगा 30,000 watt को चार्ज करने के लिए smart power management है जहां पर low power charging होगा जब आप small gadgets वगरा चार्ज करोगे जैसे मैंने बोला कि यहां पर smartly manage किया जाता है power outage, power output और जिसकी बज़े से device के use के हिसाब से charging प्रोइड किया जाता है इसे के साथ में यहां पर add one 16 layer का circuit protection भी दिया गया है जिसकी बज़े से कहीं पर भी कोई power delivery होते वक्त यह circuit properly maintain करेगा power delivery और जिसकी बज़े से कोई भी short circuit वगरा होगा नहीं यह advanced circuit की बज़े से 30,000 mAh का जो यह massive mAh का battery है just for your information you cannot, this is not allowed on flights तो यह आप flight के उपर नहीं लेके जा सकते हो लेकिन आपके casual journey के लिए जो आप by train या by road करोगे उसके लिए you can easily use this तो इस तरह के से आने वाला यह 30,000 mAh का massive battery आपको कैसे लगा आप मुझे ज़रूर बतेए thank you for watching, please like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए मेरे tech video youtube channel को आपका हर एक like, हर एक share और हर एक subscribe मुझे बहुत motivate करेगा ऐसे नहीं नहीं वीडियो हर दिन बनाने के लिए तो मैं मिलता हम आपको एक fresh episode के जाए tomorrow तब तक you guys, take care the universe of infinite technologies को ज़रूर subscribe कीजिए to get the latest updates on a daily basis so that you can keep in touch with the new updates regarding the tech follow कीजिए मुझे at the red techvishwa पे on instagram आपको एक सब्सक्रांण एक करेगा